दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Canada के अंदर आप labour jobs like unskilled jobs and skilled jobs कैसे अप्लाई कर सकते हैं, Canada work visa की फ़ीस कितनी होगी एंड कौन कौन से जॉब पोर्टल्स हैं, एवरीथिंग, सैलरी वगैरह सब कुछ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी। ओंटेरियो में क्लीनर की वैकेंसी निकली हुई है फुल टाइम और यहाँ पे जो सैलरी दे रहे हैं 16.38 Canadian dollar per hour की वेज दी जा रही है आपको। और अगर मंथली बात करूँ तो 16% से स्टार्ट हो जाता है टैक्स कटना आपका, आफ्टर टैक्स अगर देखा जाए तो। और बाकी मैं आपको एवरीथिंग सब बताने वाला हूँ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप पढ़ सकते हैं। इस तरह की मैं आपको 12 जॉब पोर्टल्स बताऊंगा, प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। और अभी राइट now Canada का जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो 5.3% है, ठीक है। गाइस, यहाँ पर कैलगरी में वैकेंसी निकली है फैक्ट्री लेबर की और 19 कैनेडियन डॉलर पर आवर की सैलरी है। फुल टाइम आपको काम करना है और 23 केजी तक आपको वेट उठाना होगा और वेयर हाउस में भी काम करना पड़ सकता है और एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ट्रेनिंग इसमें दी जाएगी। हेलो दोस्तों, मैं हूं Ayush Mehta and welcome to my YouTube channel travel with Ayush Mehta. So आज हम बात करने वाले हैं Canada Free Work Visa 2022 के बारे में। लाइक मैंने पहले वीडियो डाली थी कुछ दिन पहले टेंथ एंड ट्वेल्थ पास वालों के लिए वैकेंसीज, मतलब लाइक कौन कौन सी जॉब्स में वो एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो लोग बोले कि अप्लाई कैसे करा जाएगा। तो ये वीडियो लंबी रहेगी, थोड़ी क्या काफ़ी लंबी रहेगी, बट अगर आपने ये वीडियो को एंड तक देख लिया और डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको सारे जॉब पोर्टल्स एवरीथिंग मैंने दे दिए हैं। मैंने काफ़ी रिसर्च की है, बहुत हार्डवर्क किया है, उसके बाद जाके ये वीडियो मैं बना रहा हूँ कि वर्क वीज़ा के लिए एक्चुअल कैसे आपको अप्लाई करना है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट ऑनलाइन। और वर्क वीज़ा की फ़ीस कितनी होगी वो आपको देनी पड़ती है, क्योंकि फ़ीस हो गई लाइक एम्बेसी फ़ीस हो गई, वीएफएस की फ़ीस हो गई, ये सब आपको कॉस्ट देनी पड़ती है। और कैसे एम्प्लॉयर आपको ढूंढना है और एवरीथिंग हम डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से आप एंड तक देखें, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लें। तो बता देता हूँ कि लाइक जो लेबर जॉब्स अप्लाई करना चाहते हैं, how to get labour jobs in Canada. Canada के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो अनस्किल्ड में काम कर रहे हैं और यहाँ इंडिया से या पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल से जाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये स्पेशली वीडियो बनाया हूँ। साथ ही में स्किल्ड कैटेगरीज के लिए के बारे में भी हम बात करेंगे, अनस्किल्ड और स्किल्ड दोनों के बारे में बात करेंगे, तो दोनों लोग आराम से ये वीडियो देख सकते हैं। और आइलेट्स की रिक्वायरमेंट क्या है सब कुछ मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। तो पहले बता देता हूँ कि कैनेडियन फॉर्मेट की आपको सीवी चाहिए होगी, कवर लेटर साथ में, वो मैंडेटरी है, उसके बिना बिल्कुल भी प्रोसेस आप स्टार्ट नहीं कर सकते हो। तो नॉर्मल सीवी वाले प्लीज़ अप्लाई ना करिए, आप CANADIAN CV बना लीजिए। जॉब बैंक से मैंने बताया हुआ है, थर्टी थाउजेंड लोग से भी ज़्यादा, like thirty three thirty thousand लोगों ने वीडियो वो देखी है, तो आप जाके देख लीजिए वो वाली वीडियो आई बटन पे मैंने दे दिया है, तो आई बटन में आप जाके क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं और वहाँ से बना लीजिए जॉब बैंक से अपना CANADIAN CV and cover letter. और मैं बता देता हूँ कि लाइक थोड़ा सा एक लेबर जॉब अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, अदर कंट्रीज़ के मुताबिक थोड़ा सा ईजी रहता है। बाकी पोजीशंस की बात करूँ क्या क्या डिमांड है आपको सब यहाँ लिख के आएगी और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
नंबर वन पे लेबर्स हो गए, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हो गए, farm workers, grocery clerks, hotel maids, general cleaners, sweepers हो गए, फैक्ट्री वर्कर्स हो गए, warehouse workers, supermarket jobs, loading unloading, packaging workers, barcode scanning and labelling, housekeepers, kitchen helpers, dish washers. उसके अलावा such as road paving, building bridges हो गए, टनल्स, रेलवे ट्रैक वगैरह को ठीक करना, labourers have all blasting hand tools, उसके बाद power tools, air tools and small heavy equipment. ये कुछ कैटेगरीज हैं लाइक जो फैक्ट्री के रिलेटेड हो गई, लेबर्स, अनस्किल्ड जॉब्स हो गई। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया हुआ था, skill level C, skill level D. Skill level C उनके लिए जो इंटरमीडिएट वगैरह होती हैं, और स्किल लेवल डी यानी कि एकदम Labour Jobs. तो इसमें फार्मिंग की भी आ जाएगी, क्लीनिंग की काम आ गया, फैक्ट्री में काम करने का हो गया, काफ़ी सारी कैटेगरीज हैं। तो ये थोड़ी सी इसमें अनस्किल्ड ज़्यादा है, स्किल में कुछ चीज़ें मिलेंगी, कुछ वैकेंसीज मिलेंगी, और बाकी स्किल के लिए अभी मैं आपको काफ़ी सारे लिंक डिस्क्रिप्शन भी दिए हैं, तो उसके बारे में भी मैं बात करने वाला हूँ। लाइक जो IT वाले हैं उनके लिए भी हम बात करेंगे, और भी जो स्किल कैटेगरीज है। तो ये आपको हो गया। उसके बाद एक वीडियो जल्दी आएगी जिसके थ्रू आप रिक्रूटमेंट एजेंसी से कांटेक्ट कर सकते हैं, like contact to the recruitment agencies in Canada जो कि जेन्युइन एंड रजिस्टर्ड है। तो वो वीडियो जल्दी आएगी, इस वीडियो में मैं नहीं ऐड कर सकता तो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो। तो वो वीडियो के लिए आप थोड़ा सा वेट करें, वो एजेंसीज में जल्दी आपको बताऊंगा जो लाइक Canada के अंदर। Canada work visa की कॉस्टिंग कितनी है बात करें तो 155 यानी कि 150 कैनेडियन डॉलर फीस है, जो कि इंडियन रुपीज़ में लाइक आपका 9300 यानी कि 9300 रुपये के आसपास है। 9300 इंडियन रुपीज़ में फ़ीस हुई, 155 कैनेडियन डॉलर वर्क वीज़ा की फ़ीस है पर पर्सन की। और मैंने कैनेडियन ये इमिग्रेशन की लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन में, जाके क्लिक करें और वहाँ पे जाके आप फ़ीस वगैरह और एप्लीकेशन सब चीज़ें वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें क्या रिक्वायरमेंट है, एजुकेशन की रिक्वायरमेंट कुछ भी नहीं है, नो एजुकेशन या नो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड, ठीक है। वो कैटेगरीज के हिसाब से डिपेंड करता है, बट आप Canada में चेक करोगे तो मैक्सिमम क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। उसके बाद बात करूँ एज लिमिट, तो कोई ऐसी एज लिमिट तो नहीं है, बट प्रेफरेंस मिलती है वही 22 से लेके 50 52 तक मिलेगी। एंड काफ़ी सारी कैटेगरीज वैकेंसीज ऐसी हैं जो 55 तक भी एप्लीकेशन आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर बात करूँ एक्सपीरियंस की, तो स्टार्टिंग में आप काफ़ी सारे जॉब बैंक में जाएँ या अदर पोर्टल्स में जाएँ तो वहाँ लिखा होता है मैक्सिमम कि नो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, ट्रेनिंग भी आपको वो प्रोवाइड कराते हैं। तो ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करेंगे, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं जो फ्रेशर्स हैं, और जिनके पास एक्सपीरियंस एक साल, दो साल या पाँच साल का है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात करें कि इंग्लिश प्रोफिशिएंसी के लाइक कन्वर्सेशनल इंग्लिश कितनी होनी चाहिए, लाइक फ्लुएंट होनी चाहिए, बेसिक होनी चाहिए। तो बता दूं कि नॉर्मल अनस्किल्ड कैटेगरीज के लिए बेसिक इंग्लिश की रिक्वायरमेंट होती है, और कम से कम मैं मेरा ये लाइक अगर सजेशन है और अगर रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ एलिजिबिलिटी की, तो साढ़े पाँच छः बैंड की रिक्वायरमेंट रहती है। आईलेट्स स्कोर आपको दिखाना होता है five point five minimum, and average अगर देखूँ तो सिक्स बैंड ओवरऑल आपके होने चाहिए अगर आप Canada, Canada work visa के लिए एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो। आप क्या करें कि किसी भी इंस्टीट्यूट में स्पोकन इंग्लिश लाइक सीख सकते हैं, कोई भी क्लास आप ज्वाइन कर लीजिए और तीन महीने से चार महीने के अंदर आप इंग्लिश सीख सकते हैं, और आईलेट्स भी आराम से आप आराम से छः बैंड या साढ़े पाँच बैंड आराम से क्लियर आप कर सकते हैं।
तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप आइलेट्स करना चाहते हैं कि नहीं। विदाउट आइलेट्स ट्राई कर लें, अगर आपकी इंग्लिश बेसिक है, अगर आपको नहीं रिक्वायरमेंट नहीं लगता तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो आप कर, कर लें तो अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से। और बाकी आप सिक्स बैंड अगर आपके पास आ जाते हैं या साढ़े पाँच भी आ जाते हैं मिनिमम, तो आप यूके के लिए भी एप्लीकेशन कर सकते हो, उसके लिए भी एलिजिबल हो क्योंकि 5.5 बैंड वहाँ पे भी रिक्वायर्ड है लाइक Canada, और required for Canada work visa, PR के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे सिक्स बैंड के साथ, एंड ओपन वर्क परमिट के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। तो ओपन वर्क परमिट की जो फ़ीस है वो आपकी हंड्रेड कैनेडियन डॉलर है। तो अगर आप ओपन वर्क परमिट के लिए भी एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो हंड्रेड कैनेडियन डॉलर फीस रहेगी और नॉर्मल वर्क परमिट के लिए one hundred fifty five Canadian dollar fees रहेगी। और आपको फंड्स वगैरह जो है वो ओपन वर्क परमिट में आप चेक कर सकते हैं कि कितना दिखाना होता है, टेन थाउजेंड कैनेडियन डॉलर के आसपास रहता है। हम लेकिन हम बात कर रहे हैं ओनली वर्क वीज़ा की, तो वर्क वीज़ा में कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मल अगर आपके पास फंड्स है तब भी ठीक है, नहीं तो आपको एम्प्लॉयर सारा चीज़ें हेल्प करता है। कंपनी प्रोवाइडेड क्या क्या आपको देती है, लाइक कंपनी में आप वहाँ काम करेंगे दोस्तों तो यूनिफॉर्म हो गई, बूट्स हो गए, मेडिकल हो गया, इंश्योरेंस हो गया, एकोमोडेशन और ट्रांसपोर्टेशन। कई बार कंपनी के लोग आते हैं ड्रॉप कर देते हैं सारा चीज़ें, तो ट्रांसपोर्टेशन भी आपको हेल्प कर दी जाती है, एवरीथिंग। बाकी एकोमोडेशन एंड फूड की गारंटी नहीं दे सकते, मिलता भी है नहीं तो आपको अपने पास से भी पे करना पड़ सकता है। अब बात करें कि किस तरह के लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है, लाइक जो बहुत बहस नहीं करते, लड़ाई नहीं करते, नॉर्मल अपने टाइम टू टाइम आते हैं, काम करते हैं, एक्टिव रहते हैं, और जिनका लाइक पोलाइट मतलब थोड़ा एटीट्यूड अच्छा रहता हो, ईजिली वो हर चीज़ हैंडल कर पाए और अच्छे से बात करते हो। बात करूं अगर सैलरी की वेज कितनी रहती है, मिनिमम जो वेज अभी चल रही है like as a factory worker वो 14 कैनेडियन डॉलर से लेके 25 कैनेडियन डॉलर अर्ली चल रही है, यानी कि पर आवर के हिसाब से चल रही है। 14 डॉलर से लेके आपका 25 कैनेडियन डॉलर तक, यानी कि आप ऑन एंड मतलब मिनिमम मान के चलिए कि आपके हाथ में हज़ार तो आप कमा सकते हो पर आवर का। तो अगर आप आठ घंटे काम करते हो तो आठ हज़ार पर डे के हिसाब से ट्वेंटी सिक्स या थर्टी डेज़ अगर आप काम करते हैं तो टू लाख फोर्टी थाउजेंड आप कमा सकते हैं तीस दिन अगर आप काम करते हैं तो। बाकी छब्बीस दिन काम करते हैं तो डिपेंड करता है। और एक कैनेडियन डॉलर की जो इस समय right now currency change rate चल रहा है वो है sixty point five five Indian rupees, यानी कि साठ रुपये इकसठ रुपये के आसपास, साठ रुपये आप मान के चलें कि एक कैनेडियन डॉलर है। उसके अलावा बेसिक सैलरी अगर बात करूँ इंडियन रुपीज़ में तो वन लाख थर्टी थाउजेंड से लेकर ढाई लाख तक आपकी बनेगी, ये आपको यहाँ पे लेके आ रही है। और कैनेडियन डॉलर की अगर बात करूँ तो बाईस सौ Canadian dollar minimum right now as a farm worker, factory worker, cleaning, housekeeping, kitchen helper, या फिर आप किसी भी वेयर हाउस में काम अगर करते हो, लोडिंग अनलोडिंग कोई भी काम करते हो अगर, तो बाईस सौ कैनेडियन डॉलर से नीचे कोई भी नहीं कमा रहा है। और मैक्सिमम अगर बात करूँ एवरेज तो फोर थाउजेंड कैनेडियन डॉलर लोग अर्निंग कर रहे हैं। तो आप आराम से ढाई लाख तक भी कमाते हो। और यहाँ पे मैंने लिंक दे दी डिस्क्रिप्शन में Canada टैक्स कैलकुलेटर की, यहाँ पे आप टैक्स वगैरह सारा चीज़ें कैलकुलेट कर सकते हो, लाइक वीकली, मंथली या एनुअली के हिसाब से अपनी सैलरी लिख के। लाइक अगर मैं एक एग्जांपल दूँ तो अगर हम चार हज़ार कैनेडियन डॉलर या पैंतीस सौ कैनेडियन डॉलर को कैलकुलेट करते हैं, तो अगर आप ढाई लाख कैलकुलेट करते हो तो आपका ऑलमोस्ट अगर जो अभी टैक्स रेट चल रहा है, एवरेज टैक्स रेट सिक्सटीन परसेंट से लेके twenty five twenty six percent तक टैक्स कट काट रहे हैं, लाइक अगर आप देखो तो।
तो आपकी सैलरी अगर देखा जाए तो इन अ मंथ 800 कैनेडियन डॉलर के आसपास कटेगी ही कटेगी कम से कम। तो मान के चलो कि, कि अगर आप 250 कमाते हो तो उसमें से 40,000 के आसपास डिडक्ट कर ली जाती है, तो दो लाख दस हज़ार ही आपको बचेगा आफ्टर टैक्स। ये कोई जल्दी आपको वीडियो में बताएगा नहीं कि कितना टैक्स कटता है, और सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो यानी कि दो लाख ढाई लाख कमाओगे तो दो लाख दस हज़ार तक आपके हाथ में आएगा, और वो आपको आगे पीआर के लिए भी प्रोसेस में आप बहुत हेल्प कर पाए कर पाओगे अपने आप को, क्योंकि डॉक्यूमेंट सारे आपके लीगल रहेंगे, आप वहाँ पे टैक्स पे कर रहे हो। तो ये चीज़ आप मान के चलें कि सिक्सटीन परसेंट से परसेंट से लेके twenty five percent tax rate अभी चल रहा है। और प्रमोशन वगैरह वहाँ जल्दी होता है, सैलरी इंक्रीमेंट जल्दी होता है, सैलरी वगैरह बढ़ जाती है, या फिर आप सुपरवाइजर मैनेजर लेवल पे भी जल्दी आ जाते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, साल भर में आराम से आपकी प्रमोशन हो जाती है अगर आप अच्छे से काम करते हैं, पूरे लाइक लॉयल्टी के साथ अगर आप काम करते हो, अगर आप लॉयल हो, हार्ड वर्किंग गाय हो, तो सिक्स मंथ से वन ईयर में आपको प्रमोशन मिल सकती है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ ये top 25 most in demand jobs in Canada Canada 2022 with N O N O C code and salary, तो ये मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हैं, N O C number everything मिल जाएगी। अभी मैं आपको साइट पे लेके चलूँगा तो आपको मैं एन ओ सी नंबर दिखा दूँगा, कौन कौन सी पोजीशंस अवेलेबल हैं, कैसे हैं, और 25 मोस्ट लाइक कौन सी जॉब डिमांड है, किसका क्या एन ओ सी नंबर है, यहाँ पे आपको सारी जॉब कैटेगरीज काफ़ी सारी मिल जाएंगी, 25 जॉब कैटेगरीज मिलेंगी। तो अभी मैं आपको लेके चलता हूँ साइट पर थोड़ी देर में। उसके बाद एक और लिंक दे दी है मैंने, कनाडा लेबर शॉर्टेज जो चल रही है, कौन सी top ten like demand jobs है राइट now Canada की, Canada के अंदर, तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको एवरीथिंग मिल जाएगी कौन कौन सी शॉर्टेजेस हैं। उसके बाद बात करूँ कि अब वर्क वीज़ा के लिए एप्लीकेशन कहाँ और कैसे करना है, तो मैं बता देता हूँ कि 12 बेस्ट जो साइट्स हैं उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं और एप्लीकेशन करनी है तो ये तो आपको मिल जाएगी। उसके बाद मैंने नीचे दिया है जॉब पोर्टल सारे, नंबर वन पे जो जॉब पोर्टल मैंने दिया है वो है आपका सिंपली हायर्ड, उसके बाद सेकंड नंबर पे है रॉबर्ट हाफ, थर्ड नंबर पे है वर्कोपोलिस, फोर्थ पे है करियर बिल्डर, सब आपको लिख के आ रहा है, ठीक है। और फिफ्थ पे है जॉब बूम, सिक्स पे है जॉब बैंक Canada, सेवन पे एल्यूटा Canada, एट्थ पे है ग्लास डोर Canada, नाइन्थ नंबर पे है लिंक्डइन Canada, टेंथ पे मॉन्स्टर Canada, इलेवेंथ पे इंडीड Canada एंड ट्वेल्थ पे है जिप रिक्रूटर Canada. तो ये ट्वेल्थ हैं, ट्वेल्व तरीके हैं आप Canada जा सकते हो। बारह जगह पे आपको रजिस्टर्ड होना है, अपनी CANADIAN CV COVER LETTER एम्प्लॉयर्स को वहाँ पे सेंड करनी है, एचआर को, वहाँ से बहुत चांसेस हैं। तो अब तरीका है Canada work visa लेने का सिर्फ यही कि वर्क वीज़ा की फ़ीस तो मैंने बता दी 155 कैनेडियन डॉलर, और ये बारह जॉब पोर्टल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ लोग दो तीन से ज़्यादा कोई बताता नहीं, बट मैंने बहुत रिसर्च की, ये ट्वेल्व जॉब पोर्टल्स जेन्युइन है, इसके अलावा कोई भी जॉब पोर्टल नहीं है सही। तो ये बारह पे ही आप विजिट करें।
तो आप जाके विजिट कर सकते हैं और बाकी मैं अभी आपको लेके चलता हूँ सीधा साइट पे, वहाँ पे मैं आपको दिखा दूँगा। बट उससे पहले मैं कुछ कंपनीज़ के नाम आपको एवरीथिंग बताना चाहता हूँ कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ के जो Canada के अंदर हैं उनकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिए, नाम दे दिए हैं, तो आप उनको भी पर्सनली मेल कर सकते हो। देखो ग्यारह बारह तरीके तो पोर्टल के थ्रू हो गए, अब डायरेक्ट मेल कैसे करनी है, तो डायरेक्ट मेल आपको करनी है कंपनीज़ को। तो कंपनीज़ कौन सी पूछोगे, कौन सी फैक्ट्री की कंपनी, तो जो टॉप फैक्ट्री की कंपनी है Canada, Canada के अंदर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज नंबर वन पे है three M, three M Canada. आपको यहाँ भी लिख के आ रहा, डिस्क्रिप्शन में सब दे दिया और बाकी आप वीडियो में अच्छे से देख लो। थ्री एम Canada, Canada हो गया, एडसेलर मित्तल डिफेस्को हो गया, उसके बाद है B A S F Canada, Canada, उसके बाद सिस्को सिस्टम Canada, उसके बाद है डैनोन Canada, उसके बाद आपका Ford motor company of Canada, G S K, Glaxo Smith, उसके बाद है K plus S potash Canada G P, Kellogg Canada, उसके बाद लैबेट ब्रूइंग Canada कंपनी लिमिटेड और Laurent controls, L'Oreal Canada I N C, Mars I N C, PepsiCo Canada, ये बहुत बड़ी कंपनी आप देख सकते हैं। और रियो टिंटो है, सेल्स फोर्स है, प्रोटेक्टर गैम्बल है, Toyota motor manufacturing Canada, West Fraser timber co limited. और पांच मेल आईडी भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है और बाकी मैंने पांच सिर्फ सैंपल के लिए आपको दिया कि ये कंपनीज को आप मेल कर सकते हो। उसमें से कुछ क्लीनिंग की हैं, कुछ फैक्ट्री की हैं, कुछ सुपर मार्केट्स की भी हैं और रेस्टोरेंट की चेन भी मैं आपको बताऊंगा। तो डिस्क्रिप्शन में एवरीथिंग मिल जाएगी। और बाकी कंपनीज़ के आप मेल जो मैंने कंपनीज़ के नाम बताएं उनको सर्च करना है आपको गूगल पे और आगे मेल आईडी डाल देना, मेल आईडी निकाल के उनको मेल कर देना है हर जो कंपनी है उसकी पोजीशन के हिसाब से। ये तो हो गया डायरेक्ट तरीका। और बारह जॉब पोर्टल जो बताए हैं वहाँ से वहाँ से जाके आप रजिस्टर हो सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद है क्लीनिंग कंपनीज़ की अगर बात करूँ तो Jan Pro Vancouver office and commercial cleaning services number one पे है Canada के अंदर, जो हायरिंग करती है, ठीक है। उसके बाद है the new Canadian cleaning company, उसके बाद है Canadian cleaning company, Eshine cleaning services I N C, VP cleaning services corp, Jan Pro commercial cleaning and disinfection services, Canadian cleaning services, इसके बाद आपका एस्पेन क्लीनिंग, क्रेई cleaning services, mom and train manager. ये कुछ कंपनीज हैं। इंडियन रेस्टोरेंट के भी नाम दे दिए हैं मैंने, लार्जीज ऑथेंटिक इंडियन क्यूजीन हो गया, सुला इंडियन रेस्टोरेंट हो गया, पुका हो गया, आगरा तंदूरी रेस्टोरेंट है, लेलाज है, मिर्ची मसाला ऑथेंटिक इंडियन रेस्टोरेंट है, लीलिया लीला इंडियन फूड बार और लिटिल इंडिया रेस्टोरेंट। ये सब कुछ आपको इंडियंस इंडियन रेस्टोरेंट मिल जाएंगे Canada के अंदर, जहाँ पे आप अब लाइक वेटर्स के लिए या अदर पोजीशंस के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, उनको मेल कर सकते हैं और उनके नंबर्स आपको जैसे आप नाम डालोगे नंबर मिल जाएंगे। Canada Canada का प्लस वन कोड लगा होगा, रिचार्ज करके या फिर आप उनके व्हाट्सएप व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं अपना रिज्यूम वगैरह। तो हमेशा कैनेडियन रिज्यूम ही भेजें, ये मेरा प्रेफरेंस है, मैं यही कहता हूँ, सजेशन आप मेरे लिए है, मैं आपको सजेस्ट सजेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ आप CANADIAN CV ही भेजें।
उसके बाद बात करूँ super market like in Canada, तो है Loblaw companies limited, Sobeys, Metro, Safeway, Walmart. Walmart काफ़ी बड़ी चेन है, और है आपका real Canadian super store, No Frills, and है कैनेडियन टायर। तो ये कुछ कंपनीज हैं आप देख सकते हैं, और इसके लिए एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। टॉप 15 कैनेडियन ग्रोसरी स्टोर्स के बारे में आप देख सकते हैं, वहाँ से मेल आईडी निकाल के उनको मेल कर सकते हैं, तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और जो पांच मेल आईडी मैंने निकाली है वो मैं आपको बता देता हूँ। Info at the rate commercial cleaning services dot com, service at the rate Walmart contracts dot com. Third number पे है M O N zero two eight four two at the rate Loblaws dot com, office at the rate V P cleaning services dot com, media at the rate West Fraser dot com. Cleaning वाले क्लीनिंग की है और बाकी वॉलमार्ट वाली सुपर मार्केट की है। वेस्ट जो बताया वेस्ट फ्रेशर वाली, ये फैक्ट्री जॉब्स के लिए, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में जो जाना चाहता है, लाइक लेबलिंग करने के लिए और आपका लोडिंग अनलोडिंग, बहुत सारे वहाँ पे वर्क्स होते हैं अनस्किल्ड कैटेगरीज की मैं अगर बात करूँ तो। और स्किल्ड वाले भी देख सकते हो। और जो रेस्टोरेंट बताया है लगीज़, उसकी फ़ोटो आपको यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। तो लगीज़ की भी आप फ़ोटो देख सकते हैं, ये है लगीज़ रेस्टोरेंट है। उसके बाद सैलरी डिडक्शन का मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर 49,000 कैनेडियन डॉलर ईयरली के अंदर आपकी अगर सैलरी रहती है, लाइक मिनिमम मिनिमम 4,000 से 4,200 के आसपास अगर आप पर मंथ कमाते हैं तो 16% से 26% का टैक्स रेट रहता है। इतना आपको टैक्स पे करना पड़ता ही पड़ता है। और ये ये सब वैकेंसीज में मेल्स भी एप्लीकेशन कर सकते हैं एंड कुछ कैटेगरीज में फीमेल्स भी एप्लीकेशन कर सकते हैं, लाइक मेड्स हो गई, और उसके अलावा रूम अटेंडेंट है, और आपका हाउस कीपिंग है, फीमेल हाउस कीपर की बहुत रिक्वायरमेंट रहती है, तो आप देख सकते हैं। और आपका कैशियर्स हो गए, रिसेप्शनिस्ट हो गए, ये सब कैटेगरीज हैं, तो फीमेल्स भी रिक्वायर्ड रहते ही रहते हैं। और मैंने सब फीस आपको बता दी एवरीथिंग, तो लेके चलता हूँ आपको सीधा अभी वेबसाइट पे, और वहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक्चुअल सब प्रोसेस वगैरह कैसे है, साइट्स क्या है, एवरीथिंग। तो चलिए आपको दिखाते हैं, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं साइट पे। दोस्तों आपको यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ Canada की साइट पे आ जाना है, और Canada इमिग्रेशन करके लिखा हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ Canada लिखा हुआ है, और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ये लिंक मैंने। तो यहाँ पे वर्क परमिट आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, पूरा स्टेप से यहाँ पे आप देख सकते हैं हाउ टू अप्लाई। और नीचे आपको आना है आउटसाइड Canada, जैसे कि आप कर रहे हैं कहाँ से अप्लाई कर रहे हैं, अगर Canada के अंदर हैं तो भी आप इनसाइड करेंगे, अदरवाइज अदरवाइज आप आउटसाइड Canada कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे नो करना है क्योंकि आप यूक्रेनियन नेशनल नहीं है। उसके अलावा आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आफ्टर यू अप्लाई पे क्लिक करके आगे नेक्स्ट प्रोसेस में देख सकते हैं। तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, जाके आप अच्छे से चेकआउट कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ Canada Canada की ही साइट है ये। मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ कि टैक्स कितना कटता है, कैसे Canada में कितनी सैलरी वगैरह होती है, क्योंकि लोग मैक्सिमम एजेंट्स हो, मतलब जेन्युइन हो या फेक एजेंट्स हो, कोई भी सिर्फ सैलरी की बात करते हैं कि चार लाख पाँच लाख आप कमा सकते हो, जो कि इतना आसान नहीं है। देखिए दो ढाई लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए आराम से बनता है। डेढ़ लाख से मतलब स्टार्टिंग हो जाती है, one thirty one forty salary minimum बता रहा हूँ मैं कि Canada में लोग अर्निंग करते ही करते हैं। तो आप अगर पैंतीस सौ कमा रहे हो, पैंतीस सौ मान के चलो कि कैनेडियन डॉलर कमाते हो पर मंथ, ऑन्टेरियो में अगर आप रहते हो, यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो एनुअली मंथली, तो सैलरी में डिडक्शन देख सकते हो आपकी कि क्या क्या डिडक्ट होता है, कैसे। सैलरी जैसे पैंतीस सौ है तो चार सौ तिहत्तर आपका कटेगा फेडरल और टैक्स डिडक्शन। उसके बाद है आपका प्रोविंशियल टैक्स डिडक्शन 202 कैनेडियन डॉलर, सीपीपी का कटेगा 183 और ईआई का डिडक्शन का 55 डॉलर के आसपास। तो लगभग आपका 914 कैनेडियन डॉलर के आसपास ही डिडक्ट करेंगे और 3500 की सैलरी जो रहेगी आपको वो 2500 के आसपास देंगे देंगे, ठीक है। 2500 डॉलर के आसपास आपको मिलेगा। आप इसको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट आपका एक लाख तीस हज़ार के आसपास, एक चालीस के आसपास आपकी सैलरी बनती है। मिनिमम बता रहा हूँ, एक चालीस एक पचास आप आफ्टर टैक्स यहाँ पे अर्न कर सकते हो। और 25 परसेंट तक टैक्स करता है, 26 परसेंट तक अगर आपकी सैलरी 49,000 कैनेडियन डॉलर के अंदर है एनुअली, तो 16 परसेंट से लेके 26 परसेंट तक टैक्स काटते हैं। तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके चेक कर लें और वहाँ से आप अपना भी लाइक सैलरी अपनी मतलब निकाल सकते हैं कितना टैक्स आपका कटेगा किस सिटी में, क्योंकि सिटी पे भी डिपेंड करता है, आप क्यूबेक में हैं, आप ऑन्टेरियो में हैं, टोरंटो में हैं, अल्बर्टा में हैं, जहाँ पे भी हैं Canada के अंदर। इस साइड पे आ जाना है, ये भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया, इसलिए दिया है कि लोगों को पता चल जाए कि top 25 most in demand jobs in Canada 2022 में कौन सी वो जॉब्स हैं। तो यहाँ पे कैटेगरीज बहुत सारी हैं, 25, मैं आपको एक दो दिखा देता हूँ, बाकी आप जाके चेक कर सकते हैं। इसमें स्किल्ड अनस्किल्ड दोनों है, Labour Jobs भी मिल जाएंगी आपको। वेब डेवलपर हो गया, साथ में एनओसी कोड भी आप चेक कर सकते हैं। एनओसी कोड वेब डेवलपर का है 2175 और एवरेज सैलरी जो रहती है 69,305 कैनेडियन डॉलर एनुअली एक साल की। तो यहाँ पे आप एवरीथिंग पढ़ सकते हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज हो गया, इनका भी एनओसी कोड देख सकते हैं। इंजीनियर हो गया, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, और आप और भी सारे यहाँ पे और पोजीशंस आप देख पाएंगे। और फार्मासिस्ट हो गए और वेल्डर हो गए, वेल्डर भाई लोग भी देख सकते हैं। जनरल लेबर जो सबसे ज़्यादा लाइक फेवरेट कैटेगरी रहती है, जनरल लेबर में भी आप एनओसी कोड 7611 है, यहाँ देख सकते हैं 76611 और 47,000 के आसपास एनुअली रहती है इसमें सैलरी। मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया था, इंडियन रुपीज़ में अगर कोई जनरल लेबर Canada जाता है स्टार्टिंग लेवल पे और टैक्स वगैरह सब कुछ काट के, उसके हाथ में 1.5 लाख से लेके 1,80,000 2 लाख तक बचता है टैक्स काटने के बाद। तो मतलब आप इंडिया का अगर देखा जाए तो 24 लाख रुपए तक, 20 से 24 लाख रुपए साल का कमा सकते हो एज ए जनरल लेबर किसी भी Canada में, किसी भी सिटी के अंदर, चाहे वो ऑन्टेरियो, टोरंटो, अल्बर्टा और वैंकूवर, मतलब क्यूबेक, कहीं भी आप अगर आप अर्निंग करते हैं तो 2 लाख रुपए आप आराम से कमा सकते हो। मतलब मिनिमम एक अस्सी दो तक, मतलब साल का 20 से 24 लाख रुपए आपकी सैलरी रहेगी ही रहेगी। और यहाँ ड्राइवर के लिए भी दिया हुआ है, cab driver, delivery boy, food delivery जो भी होते हैं उनकी भी यहाँ पे एनओसी अलग अलग है, 7511, 7522, 21 और 7452। तो इनकी सैलरी भी 44,000 कैनेडियन डॉलर के आसपास होती है। रिसेप्शनिस्ट हो गए और भी प्रोजेक्ट मैनेजर, बहुत सारी कैटेगरीज है। तो यहाँ पे सब कुछ दिया है, आप जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक दी, चेक कर लीजिए।
गाइस आपको यहाँ पे आ जाना है Canada लेबर शॉर्टेज, आप देख सकते हैं top ten most in demand jobs in Canada के अंदर जो भी टॉप टेन लाइक डिमांड जॉब्स हैं ये भी देख सकते हैं आप कौन कौन सी हैं, और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ से जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो यहाँ मैं कुछ आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी वो कैटेगरीज हैं, उनके एनओसी नंबर भी, जैसे कि फिजिशियंस हो गए और नर्स हो गए, ये सब स्किल कैटेगरी है, और कुक्स हो गए, कुछ अनस्किल्ड भी दिखाता हूँ मैं जैसे क्लीनर्स, तो कुक्स में सिक्स थ्री डबल टू, ठीक है, ये इनका एनओसी नंबर है, एनओसी कोड। और उसके बाद आप नीचे आएंगे तो आईटी से रिलेटेड मिल गया, मिल जाएगी आपको, कंप्यूटर से रिलेटेड हो गया, और support worker, house keepers, material handlers, और favourite like engineer and cleaner, सबसे ज़्यादा मेन क्लीनर्स का है six seven three one N O C number. तो यहाँ पे हॉस्पिटल्स में आप हो गया, रिजॉर्ट है, होटल्स है, बिल्डिंग है, रेस्टोरेंट्स हैं, काफ़ी जगह पे स्कूल्स हैं, वहाँ पे भी ऑफिस में क्लीनिंग का काम निकलता है। कितनी वेज रहती है, कितनी सैलरी अर्न करते हैं वहाँ पे क्लीनर्स, ये सब आप यहाँ पे पूरा रीड कर सकते हैं। कारपेंटर कितनी अर्निंग करते हैं, कारपेंटर का एनओसी नंबर क्या है, सेवन टू सेवन वन। तो एवरीथिंग इस वीडियो में मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ कि आपको कोई कभी आपके साथ स्कैम ना कर पाए और आपको पता हो कि किसका क्या एनओसी नंबर होता है, कितनी सैलरी होती है, क्या वहाँ के रूल्स हैं, कितने आवर्स काम करना होता है, एवरीथिंग। तो डिस्क्रिप्शन में ये साइट की लिंक दी हुई है, जाके चेक करें और आप अपने पोजीशन देख सकते हैं। गाइस आपको ये साइट पे भी आ जाना है और रॉबर्ट हफ नहीं डाली हुई है, तो यहाँ पे आप ट्वेल्व बेस्ट जॉब साइट देख सकते हैं Canada के लिए। अभी मैं आपको एक एक जॉब पोर्टल दिखाऊंगा, उन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में तो दिया ही हूँ, बट अभी पहले आप ये ट्वेल्व देख लें कौन से हैं। रॉबर्ट हफ नंबर वन, उसके अलावा आपको मिल जाएगा Indeed Canada, career builder Canada हो गया, लिंक्डइन Canada हो गया, एल्यूटा हो गया, job boom, Glassdoor Canada, Monster Canada, simply hired and Google jobs मैं प्रेफर नहीं करता, ठीक है। गूगल जॉब्स यहाँ है बट मैं सजेस्ट नहीं करता कि गूगल पे आप जॉब ज़्यादा ढूंढें, क्योंकि स्कैम ज़्यादा रहता है, स्कैम काफ़ी ज़्यादा। गूगल, फेसबुक, इन सब पे थोड़ा स्कैम होता है, तो बचें। बाकी जो जॉब पोर्टल्स मैं बताने वाला हूँ अभी, इसमें से दो तीन जॉब पोर्टल और हैं जो मैंने यहाँ पे मतलब इन्होंने दिया भी नहीं है, मैं एडिशनल मैंने ऐड किया, बहुत अच्छे हैं, तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जिप रिक्रूटर भी अच्छा है, इसके थ्रू आप देख सकते हैं। और सबसे मेन ये भी मैं आपको बताऊंगा, इंडिविजुअल कंपनी वेबसाइट। तो मैंने आपको लगभग मान के चले कि मैं फोर्टी प्लस आपको कंपनीज़ के नाम देने वाला हूँ, डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लें। लाइक इंडियन रेस्टोरेंट्स हो गई, सुपर मार्केट्स हो गई, फैक्ट्री हो गई, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ हो गई, क्लीनिंग कंपनीज़ हो गई, जिनको आप पर्सनली जाके मेल कर सकते हैं। और पाँच मेल आईडी भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया और वीडियो में भी आप देख लीजिएगा, तो वो मेल आईडी पे भी आप मेल कर सकते हैं। पाँच में से कुछ क्लीनिंग है, कुछ मैन्युफैक्चरिंग है, सुपर मार्केट है, और आपको बहुत सारी ड्राइविंग जॉब्स भी यहाँ पे मिल जाएंगी। तो कैसे अप्लाई करना सब मैं आपको पूरा इसमें बता रहा हूँ, ठीक है। दोस्तों मैं आपको यहाँ बता देता हूँ the top fifteen Canadian grocery stores including chains, जो अच्छे ग्रोसरी स्टोर्स हैं जो फॉरेन वर्कर्स को भी हायर करते हैं, लोकल्स को भी हायर करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में उनके नाम मैंने दे दिए, बट यहाँ पे आप ये लिंक भी दे दिया डिस्क्रिप्शन में, जाके क्लिक करेंगे अगर आप तो आपको पता चल जाएगा कि वो कौन से लाइक वहाँ पे मेन वर्क कर रहे हैं और कौन कौन सी चेन्स हैं। यहाँ देख सकते हैं नंबर वन पे लॉबलो कंपनीज है, मेट्रो है, वॉलमार्ट बहुत फेमस है, ठीक है, और फूड बेसिक्स है, कैनेडियन टायर है। तो इनके बारे में आप यहाँ पूरा देख भी सकते हैं, लॉबलो जैसे कंपनीज़ हैं, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पे है, क्यूबेक में है, ब्रिटिश कोलंबिया में है, अल्बर्टा है, मैनिटोबा, ओंटारियो, सस्कैचुअन हो गया, ये सब जगह पे है, मेट्रो है।
और सोबेस है और सेफ वे है, वॉलमार्ट सबसे ज़्यादा फेमस है, ठीक है। ये वॉलमार्ट का आप लोगो देख पा रहे हैं, तो वॉलमार्ट में भी आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो ये ग्रोसरी सेंटर हैं, सुपर मार्केट्स हैं, तो अगर यहाँ अप्लाई करना चाहते हैं, लाइक बहुत सारी पोजीशंस निकलती है, क्लीनिंग की हो गई, स्टॉक भरने के लिए भी लोग चाहिए होते हैं, कैशियर की रिक्वायरमेंट रहती है, सुपरवाइज़र, असिस्टेंट सुपरवाइज़र, बहुत सारी यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स निकलती हैं। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं जॉब पोर्टल्स में भी, और डायरेक्ट कुछ मैंने मैंने मेल आईडी भी दी है सुपर मार्केट की, वहाँ भी, और मेल जो कंपनीज मैंने बताई हैं उनको भी आप डायरेक्ट मेल कर सकते हैं। दोस्तों आप ये साइट पे आ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है मैंने सिंपली हायर्ड की। तो ट्वेल्व साइट्स दी हुई हैं जॉब पोर्टल। नंबर वन पे हम आएंगे, ओंटारियो डाल सकते हैं सिटी, और प्रोविंस डाल सकते हैं कुछ भी है, मैंने ओंटारियो डाल दिया मान लीजिए। और यहाँ पे क्लीनिंग हम सिलेक्ट कर लेते हैं, या फिर construction, farm worker, factory worker, यहाँ पे आपको मिल जाएगी, आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। और मान लीजिए जैसे हम करते हैं टोरंटो के अंदर क्लीनर लाइट ड्यूटी चाहिए, दो दिन पहले इन्होंने अपलोड कर रखा है, तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। विंडो क्लीनर हो गया, और कितनी हाउस कीपिंग में भी देख सकते हैं, अलग अलग सबकी सैलरीज रहती हैं। तो यहाँ से आप एप्लीकेशन कर सकते हैं इस साइट के थ्रू, और यहाँ पूरा अच्छे से आप पढ़ सकते हैं कौन कितनी सैलरी आपको दे रहा है, लाइक होम क्लीनर में कितनी सैलरी है, और हर जगह अलग अलग सैलरी मेंशन रहती है, कहीं जगह सैलरी नहीं है, और मेल आईडी आपको मिल जाएगी। तो मेल आईडी के थ्रू आप क्या कर सकते हो ना कि आप आराम से एप्लीकेशन कर सकते हो, उनको प्रोसेस में आप डाल सकते हो। जैसे कि यहाँ सैलरी दी हुई है, देखिए sixteen point five zero Canadian dollar per hour की। पे टाइम ऑफ आपको मिलेगा, आप अप्लाई कर सकते हैं एज ए क्लीनर। कोई एक्सपीरियंस एजुकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, फिजिकली आप एक्टिव होने चाहिए, और सब चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं। और vacuuming, edging, dusting, cleaning, stocking, window cleaning, ये सब आपको डस्टिंग, स्वीपिंग, मॉपिंग आना चाहिए एज ए क्लीनर। तो हम चलते हैं अपनी अनदर सेकेंड साइट पे। गाइस हम सेकंड साइट पे आ गए हैं अपने। मैं सबका इंटरफेस आपको दिखा रहा हूँ, ट्वेल्व साइट्स हैं, थोड़ा थोड़ा वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। डिस्क्रिप्शन से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। रॉबर्ट हाफ पे आपको आ जाना है और यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं जॉब के लिए, कैटेगरीज डाल सकते हैं, स्किल जो भी आपकी है, बट मैं नॉर्मल सिलेक्ट कर देता हूँ और आपके सामने जॉब्स वगैरह यहाँ पे ओपन हो जाएंगी जो भी अवेलेबल होंगी। लाइक जनरल अकाउंटेंट की आप देख सकते हैं, सीनियर पेरोल, इन सब की सैलरी आपको यहाँ दिख जाएगी। स्किल कैटेगरीज आपको ज़्यादा यहाँ मिलेगी और फिल्टर में जाके आप जॉब टाइप भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट है या फिर आपको फुल टाइम चाहिए, कैसे चाहिए, आप यहाँ पे फ़िल्टर में फ़िल्टर भी कर सकते हैं। नीचे आएंगे, जैसे कि मान लीजिए अकाउंटेंट की हम जाते हैं, पंद्रह अप्रैल को अपलोड किया गया है और टोरंटो में है, और यहाँ पे सैलरी दे रहे हैं तेईस पॉइंट सेवन फाइव से लेकर twenty seven point five zero Canadian dollar per hour. तो ये काफ़ी अच्छी सैलरी है, Apply Now आप कर सकते हैं और आपको यहाँ पे रजिस्टर होना पड़ेगा। तो स्किल्ड वाले लोगों के लिए भी अच्छी बात है कि जिनके पास तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस है, स्किल्ड कैटेगरीज में भी आप जा सकते हैं रॉबर्ट हाफ एप्लीकेशन के थ्रू। Canada work visa के लिए, जॉब्स के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। यहाँ नंबर, मेल आईडी, आपको एड्रेस सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। लाइक एज ए अकाउंटेंट जाना है, सीनियर अकाउंटेंट जाना है, और बहुत सारे यहाँ पे स्किल्ड जॉब्स आपको वाइट कॉलर जॉब्स यहाँ पे मिल जाएंगी।
तो आपको थर्ड साइट पे आ जाना है वर्कोपोलिस, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो पहले यहाँ पे आपको कंपनी भी सिलेक्ट कर सकते हो अगर चाहो तो, बाकी प्रोविंस आप क्यूबेक, अल्बर्टा जो भी चाहें सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और लेकिन हम आएंगे सीधा जॉब फंक्शन में, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं एग्जांपल के तौर पे स्किल ट्रेड एंड लेबर। हमें लेबर कैटेगरीज की जॉब चाहिए, मान लीजिए हम लेबर हैं और हमें अप्लाई करना है एज ए जनरल लेबर या कंस्ट्रक्शन वर्कर में। तो नीचे आएंगे, नीचे एकदम आना है आपको, जनरल लेबर की कैटेगरी दिख रही होगी ये, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। जनरल लेबर की वैकेंसी आपके सामने ओपन हो जाएगी, क्लिक करेंगे, एक दिन पहले अपलोड हुई है और thirty point three four Canadian dollar per hour आपको देंगे। और यहाँ पे आपको ट्रांसलेट कर लेंगे आप तो फ्रेंच टू इंग्लिश में आपको दिख जाएगा। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं कि ट्रांसलेट भी कर सकते हैं, कई बार फ्रेंच में भी ओपन होता है, तो इंग्लिश आपकी बेसिक होनी चाहिए। जैसे कि मैंने बताया जनरल लेबर में कि सैलरी थर्टी पॉइंट थ्री फोर आपको देंगे। और यहाँ पे आपको ट्रांसलेट करने के लिए साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना है, क्रोम पे ओपन करेंगे तो ट्रांसलेट हो जाता है एवरीथिंग, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश में देखिए ट्रांसलेट हो गया और आप सब कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पढ़ सकते हैं। वर्क टाइम टेबल क्या रहेगा, मंडे से फ्राइडे काम करना होता है, सैटरडे संडे ऑफ रहता है, पैंतीस घंटे पर वीक काम करना है, तीस डॉलर के आसपास सैलरी मिलेगी पर आवर की, और हाई स्कूल डिप्लोमा की रिक्वायरमेंट है। और कुछ कुछ कैटेगरीज में लाइसेंस भी चाहिए होता है, कुछ वैकेंसीज लोकल्स के लिए भी होती हैं तो उसमें अप्लाई ना करें, और जो फॉरेन वर्कर्स के लिए होगी वो आपको देख के पता चल जाता है, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जनरल लेबर हो गया, उसके अलावा बहुत सारी अदर कैटेगरीज मिल जाएंगी आपको वर्कोपोलिस में। तो वर्कोपोलिस एक अच्छी साइट है और यहाँ पे आप और भी साइट देख सकते हैं। फार्म वर्कर पे हम जाते हैं, जनरल फार्म वर्कर, यहाँ पे तेईस से बत्तीस कैनेडियन डॉलर दे रहे हैं। और यहाँ पे आपको सब काम करना अच्छे से आना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। आउटडोर काम भी आपको करना है पूरा, और वर्क अंडर प्रेशर और फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए आपके काम में, और एटीट्यूड आपका पॉजिटिव होना चाहिए। यहाँ से भी आप Apply Now पे जाएंगे तो आप अप्लाई कर सकते हैं वर्कोपोलिस के through. Farm worker, general worker, और आपका कंस्ट्रक्शन, शेफ, फैक्ट्री वर्कर हो गया, क्लीनिंग हो गया, हाउस कीपिंग हो गया, बहुत सारी कैटेगरीज हैं। तो आप जॉब बैंक के थ्रू भी यहाँ पे पहुँच सकते हैं, ठीक है। करियर बिल्डर पे आ जाना है। जो कैनेडियन रिज्यूम नहीं बना पाए हैं वो यहाँ से रिज्यूम भी बना सकते हैं, लाइक जॉब बैंक से मैंने जैसे बताया वैसे यहाँ से आप रिज्यूम बना सकते हैं और जॉब भी सर्च कर सकते हैं। बहुत सारी हायरिंग कंपनीज आपको बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पे मिल जाएंगी। तो आप नॉर्मल कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, प्रोग्रामर हो गया जैसे कि था, और भी कोई कैटेगरीज आप सिलेक्ट कर सकते हैं, और असिस्टेंट मैनेजर हो गया, जनरल लेबर हो गया। मान लीजिए हम जनरल लेबर पे जाते हैं, अट्ठारह कैनेडियन डॉलर पर आवर की यहाँ पे वेज दे रहे हैं और अच्छी कंपनी है जो यहाँ पे हायर कर रही है, मैक्सिस रिचमंड, और ये आपका ब्रिटिश कोलंबिया में है, फुल टाइम है, अप्लाई कर सकते हैं आप। और यहाँ टू वीक्स का वेकेशन मिलेगा, डेली ओवर टाइम मिलेगा, एनुअल सैलरी मिलेगी, एनुअल बोनस, एवरीथिंग, बहुत सारी मेडिकल की फैसिलिटी भी आपको यहाँ पे दी जाएगी। और यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं इस लाइक वेबसाइट के थ्रू। और एट ए एम से फोर थर्टी पी एम आपको काम करना होता है मंडे टू फ्राइडे। तो अच्छी बात है, यहाँ पे क्या स्किल्स क्वालिफिकेशन चाहिए सब आप देख सकते हैं। बहुत से वैकेंसीज़ में लाइक आपकी एजुकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, एक्सपीरियंस की नहीं होती, वो आपको ट्रेनिंग देते हैं, बट आपकी क्वालिफिकेशन लाइक ठीक ठाक हो, मेन कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी हो, इंटरव्यू आप क्रैक कर पाओ जिससे इंप्रेस हो। आपकी सीवी बहुत इंपॉर्टेंट है, CANADIAN CV के बिहाफ पे ही आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद अगर आप सिलेक्ट होते हो तो फिर आपका वो LMIA का प्रोसेस करेंगे, लीमिया का लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट का जो प्रोसेस होता है वो करेंगे। उसकी फ़ीस वन थाउजेंड कैनेडियन डॉलर होती है, वन फिफ्टी फाइव डॉलर आपके वर्क परमिट की फ़ीस है। ये सब आपको फ़ीस देनी पड़ती है बायोमेट्रिक की। उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट ली जाती है, सारा चीज़ें। तो फिर इस तरह करके वर्क परमिट कॉन्ट्रैक्ट आता है। सब चार पाँच महीने छः महीने का टोटल प्रोसेस रहता है। अगर आप इंटरव्यू क्रैक कर लेते हो तो अच्छे से अप्लाई करेंगे मन लगा के CANADIAN CV cover letter के साथ, तभी चांसेस है आपके, क्योंकि ऐसे आप टाइम पास करेंगे तो नहीं हो सकता जी। ठीक है, आपको अच्छे से मन लगा के काम करना है, अच्छे से अप्लाई करना होगा। ठीक है, चलते हैं हम लोग नेक्स्ट साइड पे। सकते हैं जॉब बूम करके है और यहाँ पे ऑफिस क्लर्क, बिलिंग क्लर्क, काफ़ी सारी आपको कैटेगरीज मिल जाएंगी। ऑर्डर पिकर, पैकेजिंग के काम हो गए, डिलीवरी जॉब्स हो गई, जैसे डिलीवरी ड्राइवर की निकली क्यूबेक में, ट्रांसपोर्टेशन के काम हैं। और इजी अप्लाई है, आप इजी आराम से एप्लीकेशन कर सकते हैं। और salary sixteen Canadian dollar per hour देंगे, चालीस घंटे फुल टाइम की जॉब है, डे में काम करना है। ये फ्रेंच में यहाँ लिखा है तो इसको हम क्या करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे। इसीलिए क्रोम में ओपन कीजिएगा, लाइक फोर फाइव जो वेबसाइट्स हैं उनको क्रोम में ओपन कीजिएगा, बाकी आप नॉर्मल किसी भी ब्राउज़र पे ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे इक्कीस साल आपकी मिनिमम होनी चाहिए एज और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो काफ़ी सारी वैकेंसीज मैंने बताया लोकल्स के लिए भी होती हैं। और लाइक अगर आप टूरिस्ट वीज़ा या स्टडी वीज़ा पे भी अगर जा रहे हैं तो आपके लिए ये जो ट्वेल्व जॉब साइट्स हैं बहुत ईजी रहेगा आपके लिए जॉब फाइंड करना। अगर आप Canada जा रहे हैं, लाइक टूरिस्ट वीज़ा पे जाते हैं या फिर आप स्टडी पे जाते हैं, क्योंकि कन्वर्ट करवा लोग मैक्सिमम लोग कन्वर्ट करवा लेते हैं अगर टूरिस्ट पे वो जाते हैं तो। तो आपके लिए ईजी हो जाता है, डायरेक्ट जाके भी रिज्यूम दे के जॉब ढूंढ सकते हैं, कैनेडियन रिज्यूम दे के, और अदरवाइज आप साइट्स के थ्रू भी ढूंढ सकते हैं। और बाकी जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से वीडियो देख रहे हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं इन जॉब साइट्स के through, foreign workers as a foreign workers. तो यहाँ पे और भी कैटेगरीज आपको मिल जाएंगी। जनरल क्लर्क पे भी आप आके देखेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी। इसमें फोर्टीन पॉइंट फोर टू से लेकर nineteen point two seven Canadian dollar salary देंगे आपको ये। तो ये भी कंपनीज अच्छी हैं काफ़ी, लेबोरेटरी करके है कंपनी और काफ़ी अच्छी फेमस कंपनी है Canada के अंदर। तो यहाँ पे भी आप सब चीज़ें पढ़ सकते हैं। सिर्फ हाई स्कूल का इनको डिप्लोमा, एक साल का एक्सपीरियंस और बेसिक इंग्लिश, इनको ये रिक्वायरमेंट है। तो देखिए ये सब रिक्वायरमेंट में बहुत लोग एलिजिबल हैं और जो फ्रेशर हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। स्किल्ड वालों की जॉब्स भी मैंने बताई हुई है। दोस्तों आपको अपनी फेवरेट साइट पे आ जाना है, job bank Canada, and description में लिंक दी है, वहाँ से जाके भी आप विजिट कर सकते हैं। तो नॉर्मल आप जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने वैकेंसीज ओपन हो जाएंगी।
आप देख सकते हैं। और यहाँ पे निकली है रिटेल मीट कटर बेकर। तो अगर हम जाएंगे लाइक मीट कटर में जाएंगे या बेकर में जाएंगे तो यहाँ सैलरी लिखी है फिफ्टीन डॉलर एक लोग चाहिए। बट प्रॉब्लम आ रही है ये जो रेड साइन आ रहा है, only apply to this job if you are a Canadian citizen या परमानेंट रेसिडेंट हो या फिर आपके पास वैलिड Canada work permit हो। तो इसीलिए जॉब बैंक पहले नंबर वन पे था और काफ़ी नीचे आ चुका है because temporary foreign workers को यहाँ पे हायरिंग नहीं मिल पा रही है। तो हम जाएंगे फिल्टर पे, कैसे सर्च करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। जो भी इंडियन हैं, इंडियंस हैं, इंडिया से देख रहे हैं वीडियो, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, जहाँ से भी, तो उनको टेम्प्रेरी फॉरेन वर्कर्स पे सिलेक्ट करना है। बहुत से लोग जो नहीं जानते हैं, तो four thousand one hundred sixty five job दिख रही है, शॉर्ट बाई पे क्लिक करेंगे, सर्च पे नहीं करना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको जॉब दिख जाएगी चार हज़ार एक सौ पैंसठ जॉब, एपेरी वर्कर व फार्म वर्कर। तो हम क्लिक करेंगे लाइक मान के चले कि फार्म वर्कर पे, तो इसमें फिफ्टीन पॉइंट टू ज़ीरो यानी कि पंद्रह डॉलर के आसपास सैलरी दे रहे हैं पर आवर की। तो इसमें LMIA अप्रूव रहता है, लेकिन प्रॉब्लम फिर से वही आती है ये रेड लोगों की, ठीक है। तो इसमें इंग्लिश भी नहीं चाहिए, एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए, इंग्लिश बेसिक एजुकेशन एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आराम से अप्लाई कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम यही आ रहा है कि रिजेक्ट कर दिया जाएगा और मतलब आप प्रेफरेंस नहीं मिलेगी, तो अप्लाई ना करें, स्पैम में चला जाएगा। तो मेरा यही कहना है कि जॉब बैंक को कुछ दिन के लिए अवॉइड करें। जब जॉब बैंक में टेम्प्रेरी फॉरेन वर्कर्स की हायरिंग स्टार्ट हो जाएगी, कुछ दिन में ऑफर लेटर मिलने लगेगा, लाइक वैकेंसीज में ग्रीन रहेंगी सब कि आप अप्लाई कर सकते हैं, तो उस वैकेंसी में डेफिनेटली स्टार्ट कर दीजिएगा अप्लाई करना। कुछ दिन के लिए अवॉइड करें। जो जॉब पोर्टल्स और बताए हैं, बारह बताए हैं, तो अगर एक हटाते तो ग्यारह बचते हैं, तो उन ग्यारह में आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उन ग्यारह में अप्लाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जॉब बैंक को कुछ दिन के लिए थोड़ा आप अवॉइड कर सकते हैं और टेम्प्रेरी फॉरेन वर्कर्स में ही जाके सर्च कीजिएगा, जैसे कि यहाँ बहुत सारी वैकेंसीज आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम लोग अपनी अदर साइट पे। आपको ये साइट पे आ जाना है एल्यूटा पे, और यहाँ पे आप जॉब फाइंड कर सकते हैं एल्यूटा डॉट सी ए यानी कि एल्यूटा डॉट Canada. तो यहाँ पे आपको बहुत सारी स्किल जॉब्स कैशियर की मिल जाएंगी और वाइट कॉलर के साथ साथ ब्लू कॉलर जॉब्स भी आपको मिल जाएगी। यहाँ पे कैशियर पे जैसे मान लीजिए हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हैं, सैलरी कितनी देंगे, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एवरीथिंग यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। और आप क्लीनिंग वगैरह की जॉब भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। क्लीनर की अगर हम सर्च करेंगे अवेलेबल होगी तो मिलेगी। इस साइट पे अपलोड किया है एम्प्लॉयर्स ने कि नहीं किया है, बिल्कुल किया हुआ है। Heavy duty heavy duty cleaners की रिक्वायरमेंट है, फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट है, सैनिटाइजेशन आपको करना होगा और 16.25 कैनेडियन डॉलर की सैलरी आपको देंगे, यहाँ पे मेंशन किया है साफ साफ। और जेन्युइन प्रोसेस है, सब रजिस्टर्ड एजेंसीज रजिस्टर्ड, लाइक मान के चले कि जॉब पोर्टल्स हैं और ये सब फ्री रहता है। रिक्रूट करने के लिए कंपनीज पैसे देती है, एम्प्लॉयर यहाँ खुद पोस्ट करती हैं, आपको किसी को पैसा यहाँ पे पे नहीं करना है अगर आपका सिलेक्शन होता है तो। किचन हेल्पर वाली भी हम मैं आपको दिखा देता हूँ, किचन हेल्पर वाले लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
ये देखिए किचन हेल्पर वाले जो लोग हैं ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी थ्री तक आपको देंगे कैनेडियन डॉलर। तो मैंने मिनिमम बताया है फोर्टीन डॉलर से नीचे तो मैंने अभी तक किसी की देखी नहीं है। फोर्टीन से लेके ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव तक, थर्टी फाइव तक लोग आराम से कर अर्निंग करते हैं पर आवर, बट वो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, बट एवरेज ट्वेंटी तो आप पकड़ के चले, ट्वेंटी कैनेडियन डॉलर आपका कहीं नहीं गया है, ठीक है। ऐसे हम अपनी एट्थ साइट पे आ गए हैं, इसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ग्लास डोर Canada. तो ये Canada की ही जॉब यहाँ पे लिख दिख के आएगी आपको, सब सारी चीज़ें दिखेंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है तो क्लिक कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव शेफ चाहिए और यहाँ पे कितनी सैलरी आप पढ़ सकते हैं और लॉगिन आपको करना पड़ेगा। शो मोर पे जाएंगे तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, फ्रेंच में लिखा है तो प्लीज़ इसको ट्रांसलेट करें और क्रोम में ओपन करें। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एकदम अच्छे से एक लाइक छोटे बच्चे दोस्त की तरह अच्छे से मैं समझा रहा हूँ कि भाइयों बहनों सबको कि कैसे अच्छे से आप अप्लाई कर सकते हो। इसलिए वीडियो काफ़ी लंबी है तो मैं अच्छे से आपको पूरा गाइड कर रहा हूँ। तो कितना एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट है, कितनी सैलरी रहेगी, यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है सैलरी का पैकेज कि कितनी सैलरी ये ऑफ़र कर रहे हैं। एट्टी थाउजेंड कैनेडियन डॉलर ये आपको देंगे साल का। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है, अगर अगर अनुमान लगाया जाए तो मिनिमम आपको चार हज़ार कैनेडियन डॉलर यानी कि इंडिया का आप आराम से ढाई तीन लाख रुपए कम, ढाई लाख तो कहीं आपका गया नहीं है, टैक्स वगैरह काट के आप दो सवा दो लाख तक यहाँ पे सेव करेंगे। और अगर ज़्यादा मिलेगी तो फिर ढाई लाख तक भी आप कमा सकते हैं। एज ए शेफ़ आप दो लाख रुपए Canada में अर्निंग कर सकते हो आराम से, दो से ढाई लाख रुपए टैक्स कटने के बाद। वो डिपेंड करता है, मिनिमम दो लाख एक अस्सी इतना तो आपके हाथ में आएगा ही आएगा। यहाँ पे शेफ्स की आप देख सकते हैं वैकेंसीज निकली है काफ़ी ज़्यादा, और भी जॉब्स कैटेगरीज आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं ग्लास डोर Canada में, ठीक है। आपको आ जाना है लिंक्डइन Canada में, यहाँ पे भी आप जॉब सर्च कर सकते हैं। क्लीनिंग की जॉब है, हाउस कीपिंग की है, और आप इंडस्ट्रियल क्लीनर की जॉब भी देख सकते हैं। जनरल लेबर की जॉब ओंटारियो में निकली है, और आपका कंस्ट्रक्शन की जॉब्स हो गई, विंडो क्लीनर हो गए, फैक्ट्री वर्कर्स हो गए, स्किल जॉब्स भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ट्वेंटी वन कैनेडियन डॉलर का पे रेट है यहाँ पे, आप खुद देख लीजिए। तो मैं आपको बारह वेबसाइट्स बता रहा हूँ, कहीं ना कहीं तो आपको जॉब ऑफर लेटर मिल सकता है। अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं रोज़ तीन से चार घंटे तो चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। क्लीनिंग में काम कोई ज़्यादा हार्ड होता नहीं है, बस एक साल का एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट है और आपके पास बेसिक इंग्लिश हो, आप काम जानते हो। यहाँ पे इन्होंने साफ साफ यही चीज़ें लिखी हुई हैं। आपको स्वीपिंग, मॉपिंग, डस्टिंग, क्लीनिंग करना अच्छे से, वैक्यूमिंग थोड़ा बहुत आता हो। बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे एज ए क्लीनर। आप देख सकते हैं हाउस कीपिंग, क्लीनिंग, बहुत सारी जॉब सर्च कर सकते हैं। अभी तो मैंने सिर्फ क्लीनिंग जॉब ढूंढा है, तो क्लीनिंग में जे एम रिक्रूटमेंट ग्रुप को भी डायरेक्ट आप मेल कर सकते हैं। ब्रैम्पटन ओंटारियो Canada में है, तो जे एम रिक्रूटमेंट ग्रुप को आप डायरेक्ट उनका मेल आईडी निकाल के मेल करिए, नहीं तो यहाँ से भी Apply Now का ऑप्शन दिया है, आप अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी के बारे में भी यहाँ पे आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। कुछ सैलरीज मेंशन होती हैं, कुछ नहीं मेंशन होती। फोर्टी आवर्स पर वीक आपको काम करना है। और यहाँ से Apply Now पे भी आप जाएंगे तो आगे आप यहाँ से प्रोसेस कर सकते हैं ईमेल आईडी अपनी डालकर। ओके, तो ये हमारी दसवीं साइट है, ठीक है। अभी दो साइट और बची है, मॉन्स्टर Canada है ये, और बाकी जितनी साइट मैंने बताई है लिंक्डइन वगैरह एवरीथिंग सब डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ से जाके आप विजिट कर सकते हैं। तो क्लीनर की जॉब यहाँ पे देख सकते हैं, इंडस्ट्रियल क्लीनर की वैकेंसी निकली है।
फोर डेज़ पहले, ट्वेंटी डेज़ पहले, twenty eight, thirty, window cleaner की चेक कर लेते हैं हम एक एग्जांपल के तौर पे। और सेवनटीन से लेके पच्चीस कैनेडियन डॉलर आपको ये दे रहे हैं। यहाँ साफ साफ मेंशन है, पच्चीस से ले सत्रह से पच्चीस कैनेडियन डॉलर विंडो क्लीनर को देंगे पर आवर, फुल टाइम रहेगा। और यहाँ पे आप एप्लीकेशन कर सकते हैं Apply Now पे जाके, और यहाँ पे आप पूरी रिक्वायरमेंट्स वगैरह पढ़ सकते हैं। विंडो क्लीनर की वैकेंसीज मिल जाएंगी आपको, और उसके अलावा भी बहुत सारी आपको यहाँ पे room attendant, home cleaner vacancies यहाँ पे मिल जाएंगी, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लीनिंग की, हाउस कीपिंग की जॉब है, बहुत सारी है। जैसे कि मिनट होटल ने डाला हुआ है, मॉट हॉट स्प्रिंग बेंगलोर ने, तो ये भी हायर करते हैं। ठीक है, तो चलिए चलते हैं हम लोग नेक्स्ट साइट पे अपने। हमें अपनी इलेवन साइट पे आ जाना है, इंडीड Canada. इनके थ्रू भी आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन वर्कर की जैसे आप देख सकते हैं पैंतालीस हज़ार कैनेडियन डॉलर से सैलरी स्टार्ट है। Mat M A D building technologies में आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। डायरेक्ट कंपनीज के बारे में सर्च करें, अगर आपको लगता है कंपनी जेन्युइन अच्छी है तो उनकी मेल आईडी निकालें, उनको डायरेक्ट मेल भी कर सकते हैं। मैंने आपको बहुत रास्ते बताए हैं इस वीडियो के थ्रू, कहीं ना कहीं तो आप बिल्कुल मेहनत करके आगे आ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सैलरी बहुत अच्छी है, ओवर टाइम है, बेनिफिट्स बहुत मिलेंगे आपको। इनको सिर्फ फाइव कैंडिडेट्स की रिक्वायरमेंट है, तो आप इसी तरह कहीं फाइव, कहीं ट्वेंटी, कहीं फोर्टी ऐसे लेबर्स वगैरह की रिक्वायरमेंट निकलती है। जैसे फैक्ट्री लेबर की वैकेंसी निकली है, फुल टाइम है, नाइनटीन पॉइंट सेवन फाइव मिल रहा है कैनेडियन डॉलर। सैलरी काफ़ी अच्छी है, सब पंद्रह बीस डॉलर से ऊपर ही मिलेगी आपको, मिनिमम फिफ्टीन से नीचे तो मिलनी है नहीं। प्रोडक्शन वर्कर क्लीनर में बीस डॉलर दे रहे हैं, देखिए क्लीनिंग सर्विसेज रेगिना एस के, तो यहाँ भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं और कितनी आपको वेज मिलेगी सब आप यहाँ पे पूरा पढ़ पाएंगे। बहुत सारी यहाँ फार्म वर्कर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, पंद्रह पॉइंट फाइव ज़ीरो, साढ़े पंद्रह डॉलर के आसपास आपको मिलेगा। कैनेडियन डॉलर सिक्सटी का चल रहा है इस समय इंडिया के हिसाब से, और तैंतीस घंटे आपको काम करना होगा। और यहाँ पे आप स्टार्ट कर सकते हैं वर्क अप्लाई, आपको Apply Now पे जाना है, मेल वगैरह आपको सब कुछ सेंड करनी होगी अच्छे से। ठीक है, तो इस तरह आप सारी साइट्स पे एप्लीकेशन करिए। दोस्तों आपको ये हमारी आखिरी साइट पे आ जाना है, ट्वेल्थ नंबर पे मैंने बता दिया जिप रिक्रूटर Canada. बाकी इंडीड, लिंक्डइन और भी बहुत सारी मैंने ओरिजिनल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड कैनेडियन गवर्नमेंट से जो रजिस्टर्ड साइट्स है सब बता दी। यहाँ पे पहले डिस्कवर जॉब्स करना है आपको, और यहाँ Canada लोकेशन डली हुई है, वेयर हाउस वर्कर, ठीक है, वेयर हाउस वर्कर पे करके कंटिन्यू करना है। यहाँ पे स्किप कर देना है आपको, मैं बता देता हूँ जिससे कि हर कोई फाइंड कर पाए जॉब। यहाँ पे सात हज़ार से भी ज़्यादा जॉब्स अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं सेवेंटी टू हंड्रेड के आसपास से ज़्यादा जॉब्स हैं। जनरल वर्कर चाहिए सेवनटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो से लेके अट्ठारह कैनेडियन डॉलर आपको सैलरी दे रहे हैं ये। इनको वेयर हाउस वर्कर चाहिए और यहाँ पे ईमेल डाल के आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको डिलीवरी ड्राइवर की जॉब मिल जाएगी। ये मेट्रो यहाँ पे निकली वेयर हाउस वर्कर की, ये बहुत बड़ी चेन है मेट्रो, ठीक है, इसकी आप देख भी सकते हैं सुपर मार्केट ग्रोसरी स्टोर भी है इनका Canada के अंदर। मैंने डिस्क्रिप्शन में इनकी वो भी दी हुई है, मेल आईडीज़ दी, नाम बताया है, तो वो भी आप चेकआउट एक बार कर सकते हैं।
तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज आपको मिल जाएंगी। वेयर हाउस वर्कर यहाँ पे जोटेम्प रख रही है, ये भी बड़ी कंपनी है, अट्ठारह डॉलर दे रहे हैं, ये सत्रह डॉलर दे रहे हैं। तो इस तरह आपको बहुत सारे यहाँ पे कंपनीज मिल जाएंगी। वेयर हाउस वर्कर देखिए, और प्लीज़ गूगल जॉब या फेसबुक जॉब पे मत अप्लाई करिएगा, वहाँ फ्रॉड बहुत होता है। तो आपको समझना है कि कौन सी कंपनीज अच्छी हैं, कौन से जॉब पोर्टल्स रजिस्टर्ड हैं जो बहुत टाइम से वर्क कर रहे हैं और जो Canada के लिए भी अप्रूव्ड हैं, ठीक है, जो अप्रूव होते हैं, रजिस्टर्ड होते हैं। जैसे कि अमेजॉन वेयर हाउस में जो काम करना चाहता है eighteen point seven zero Canadian dollar, अगर अमेजॉन के लिए आप काम करना चाहते हैं, देखिए शायद ये वैकेंसीज ख़त्म हो गई है, तो ये आती रहती हैं यहाँ पे, आपको आपको ये बिल्कुल चेकआउट करना होगा, अपडेट रखना होगा। और फॉकलिफ्ट ऑपरेटर की भी काम आते रहते हैं, सब में आपको पच्चीस डॉलर, बीस डॉलर, सत्रह डॉलर, पंद्रह डॉलर, पंद्रह डॉलर से नीचे कहीं भी आपको नहीं मिलेगा आज के टाइम में, राइट now two thousand twenty two में Canada के लिए। तो ये Canada के लिए जेन्युइन प्रोसेस मैंने बता दिए, बारह जॉब साइट्स बताई हैं, कोई एक नहीं बताता, मैंने ट्वेल्व बताई हैं। सब लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कंपनीज़ की मेल आईडीज़ बताई हैं, कंपनीज़ के नाम बताए हैं, CANADIAN CV cover letter आप बनाइए जॉब बैंक से जाके मेरा वीडियो देख के, और आराम से आप बना सकती हैं, कहीं से भी किसी से बनवा सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, बट बट मैं आपको सब फ्री प्रोसेस बता रहा हूँ। तो सब लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी हैं, जाके चेकआउट करें और अच्छे से मन लगा के अप्लाई कीजिए, और डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं जॉब ज़रूर मिलेगी, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम लोग उस तरफ।
A few moments later.
तो दोस्तों मैंने सब कुछ आपको अच्छे से बता दिया साइट पे ले जाके, एंड जो साइट्स के लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सब कुछ मैंने वहाँ दे दिया, प्लीज़ चेक कर लें। और मैंने आपको 25 डिमांड जॉब्स में बताया, लाइक जनरल लेबर की भी कैटेगरी आती है और उसमें जो सैलरी रहती है वो forty seven thousand six hundred seventy eight Canadian dollar रहती है एनुअली, यानी कि एक साल की। और एनओसी कोड जो है जनरल लेबर का वो है सेवन सिक्स डबल वन। उसके अलावा आपको ड्राइवर मिल जाएंगे, रिसेप्शनिस्ट मिल जाएंगे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, वेब डेवलपर, काफ़ी सारी स्किल्ड कैटेगरीज मिल जाएंगी। और जो टॉप टेन मैंने जॉब बताई थी आपको, वो भी आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, मैंने आपको दिखाया है। और उसकी जो साइट है डिस्क्रिप्शन में दे दिया लिंक मैंने, तो वहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की आपको मिल जाएगी पोजीशन, और उसकी एनओसी नंबर है two one double three. Skilled categories भी मैंने आपको बताया, लाइक नर्सेस हो गए, उसके बाद मटेरियल हैंडलर्स हो गए, प्रोजेक्ट मैनेजर हो गया, और एचआर हो गए, कुक्स हो गए। कुक्स का है एनओसी नंबर six three double two. तो आप ये सब जाके चेकआउट कर सकते हैं। और प्लीज़ वीडियो को अच्छे से आग, आप समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा और ईजी रहेगा एप्लीकेशन करना है Canada work permit या वर्क वीज़ा के लिए 2022 के अंदर या आगे भी फ्यूचर में। और डिस्क्रिप्शन प्लीज़ चेक कर लें, बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाया और रिसर्च किया काफ़ी, और डिस्क्रिप्शन में सब कुछ मैंने अच्छे से डाल वहाँ पे डाल दिया। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर जरूर दबाइएगा, जिससे फ्यूचर में आने वाली सारी न्यू वीडियोस इसी चैनल पे Travel With Aayush Mehta आपको मिलती रहेंगी। सो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Bye bye, see you, take care. ऐसे ही खुश रहें, अपना ख्याल रखें, स्टे सेफ, जय हिंद।